श्रम्तकार चच्छ टीवी में आपका स्वक्त है पोईतर परमेशुर के पोईतर लोगो आज मैं आपको परमेशुर के पोईतर वच्छन में से संकट से कैसे बाहर निकल सकते हैं चार बातें बताना चाहरा हूं बड़े से बड़े संकट ऐसा संकट जिसमें आपको ये पका लगे नहीं लग जाए कि अब मैं मर जाओंगा अब मेरी मिर्तिव निश्चे है अब मेरे प्राण निकलेंगे ही अब तो मैं बस गया पका पका निश्चे ही मेरे प्राण निकलेंगे अगर इतना बड़ा संकट भी आ जाए चार कदम बस चार कदम उठाएं और निश्चे परमिश्वर आपको मौद के मुझ से बार नकाल लेंगे पक्का हो ही नहीं सकता कि परमिश्वर आपको बार ना नकाल लें हले रूए सो मशली के पेट में बंद मसी लोग चार कारे कर बार निकले है मशली के पेट में बंद जानिके संकट में बंद योना मशली के पेट में बंद था और उसने चार कारे किये मैं आपसे जो कहना चाहता हूँ आप ध्यान से इस बात को सुनिएगा जैसे यूना नभी मशली के पेट में बंद था उसके प्रान निकलने वाले थे उसको मालम था कि मेरी जान निकल जाएगी उसके मालम था कि उसके प्रान निकल जाएगे उसके मालम था कि थोड़ी देर के अंदर जो मशली है वो उसे पचा लेगी डाइजस्ट हो जाएगा वो हाजमा हो जाएगा हाजम हो जाएगा आप अपनी बाशा में जो भी कहते हैं जैसे अपने खाना खाते हैं और जब खाना खाते हैं, तो क्या उस खाने को हजम करने के लिए, मैं अंगूर बहुत खाता हूँ, और मालो मैंने अंगूर खाया और मैं पेट में गया, क्या उसे डाइजस्ट करने के लिए, उसे हजम करने के लिए, उसे पचाने के लिए, मुझे कुछ करना पड़ेगा, नहीं, अपने आप ही ही वो पाचन चक्ति के द्वारा पच जाएगा, अंगूर. ऐसे ही मचली के पेट के अंदर जो वस्तू जाती है, वो क्या होती है, पाच जाती है उसे, हजम हो जाती है. तो जाब ये उसके बड़े मश्क के अंदर चला गया, बड़े संकट के अंदर चला गया, तो इसे मालूम था, मैं हजम होने वाला हूं, अब मैं मरने वाला हूं, आप मेरे प्रान निकल सकते हैं, आप तो मेरी जान गई, इसने चार कदम उठाए थे, मैं आपको बता रहा तब परमिश्र के लोगों साबत का साबत बार निकला था वो, उसके कान भी नहीं खाये थे, मतलब देखो, जब वो पूरा अंदर गया, सबसे नर्म चीज जैसे कान है, तो ये नहीं पचे थे उसको, कान भी नहीं पचे थे, मशलीने कान भी नहीं, उसके अंदर जाने से यह भी गले नी थे, पूरे थे, नाक भी नहीं गला था, आँखों की पुतलियां के तिनी नर्म होती है, मानलो कई बर अपने कुछ चीज खाते हैं, वो जल्दी पच जाती है, असान सी चीजे, कोई हाड खाते हैं, तो थोड़ा अस टाइम लगता है, तो मानलो उसके अंदर तो जब बार निकलता, तो उसकी उंगलियां पची होई होती थी, खा गई, मतलब अंदर पच गई उसके, मचली के अंदर जाने के बाद, दांतों से नहीं खाया उसने, लेकर अंदर जाने के बाद पच गई होती, तो हाथ तो इतने इतने रह जाते हैं, उंगलियां होती ह लेकिन उसने चार कदम उठाए पूरे का पूरा वो पूरे का पूरा बच गया है अगर आप यह चार कदम उठाएंगे तो इस बड़े महा मारी में बड़े महा संकत में पूरे को पूरे आप बच जाएंगे जानी के आपका इतना सा आपका थोड़ा सा भी नुक्सान भी नुक्सान भी नुक्सान भी होगा पहला काम उसने जो किया पहला का रहा है योना की पुस्तक दो अधिहाई उसका दो वचन मैंने संकट में पड़े हुए यहुवा को की दुहाई दी और उसने मेरी सुन ली अभी वो संकट में है अभी उसके प्राण निकल सकते हैं लेकिन उस वो पहले ही उसने कह दिया कि मैंने संकट में परमिश को पुकारा परमिश की दुहाई दी और परमिशन मेरी सुन ली उसने पहले कहा दिया कि परमेश्य ने मेरी सुन ली जाने के मेरे कहने का मतलिया है कि उसने क्या किया मन में विशुवाश किया पहली बात उसने क्या किया मन में विशुवाश किया इसलिए उसने कहा दिया परमेश्य आपका धन्यवाद आपने मेरी सुन लिया है देखो यहुन्ना की इंजील 11 है 41 वचन प्रभी यश्यू मसी जब लाजर को जिन्दा करते हैं तो कहते हैं हे पिता आपका धन्यवाद आपने मेरी सुन ली अभी लाजर जिन्दा नहीं हो था प्रभीने सुनु ने पहले कहा दिया युनाव यहां पर कह रहा है कि मैने दुहाई दी और प्रभीने सुन ली अभी तो शुरुआत कर रहा हो लेकिन अबने मन में उसने विशुवाश किया जब उसने मन में विशुवाश किया और मरकस नो दिहाई तेही से वचन कहता है विश्वास करने वालों के लिए सब कुश हो सकता है अगर आप मनवे विश्वास करते हैं तो विश्वास करने वाले के लिए सब कुश हो सकता है सब कुश मौत के मुझसे भी बस सकते है मिर्तियों के मुझे बच सकते हैं और यकूब की पतरी एक द्याय शे से आठ वचन में लिखा है कि जो विश्वाश नहीं करता और वो ये न सोचे मुझे प्रभू से कुछ मिलेगा क्योंकि उसे प्रभू से कुछ नहीं मिलेगा वह लिखा है वो समुंदर की लहरों के समान है उसके भावना कभी तो विश्वाश उपर होता नीचे होता जैसे समुंदर की लहरों होती है उथल पुथल होती रहती है उपर नीचे ऐसे विश्वाश और लिखा है वो दो चिता है और अपनी सारी बातों में चंचल है वो ये ना सोचे कि मुझे प्रबू से कुछ मिलेगा बैबल लारा नहीं लगाती बैबल कहती है ऐ विश्वास करने वाला ये ना सोचे उसे प्रबू से कुछ मिलेगा और विशुवास करने वाला को सब कुछ मिलेगा तो उसने विशुवास से पहले ही कहा परमेशर आपने मेरी सुन ली उसने विशुवास किया आपको विशुवास करना है कि परमेशर ने इस संकट में इस महामारी में इस रोगने में इस बड़ी मसीबत में, इस बड़ी परिशानी में परमिश्व ने मेरी सुन लिया अभी आपको लग रहा कि संक्ट है, अभी वो मशली के पेट के अंदर था अभी किसी भी स्चान वो हो सकता था, पच सकता था, डाइजस्ट हो सकता था लेकर उसने कहा, परमिश्व आपने मेरी सुन ली, और ये बात, दूसरी बात जो थी, वो थी योना की पुस्तक में ही, दो दिहाई और एक वचन तब योना ने उसके पेट में से अपने परमिश्व हुआ से प्राथना करके कहा, दूसरा कारह क्या कर रहा है, प्राथना कर रहा है, आयत चाहिए पहले लिखी है, लेकिन पहले उसने विश्वास किया, और फिर प्राथना किया विश्वास नहीं किया है, तो प्राथना का कोई मतलब नहीं है, विश्वास किया, फिर प्राथना की, तो आपको क्या करना है, मन में विश्वास करें, और दूसरा कारह क्या करें, परमिश्वर से प्राथना करें, परमिश्वर की बनाई हुए वस्तों से नहीं मैं कह रहा परमेश्वर से पराथना करें तब यह नहीं मश्ली के पेट में से अपने परमेश्य यहुआ से पराथनख करके कहा मैंने संक्ट में पड़े हुए यहुआ की दुहाइदी और उसने मेरी सुन लिए क्या कर रहा है? पराथना कर रहा है आप भजन सेता चौनतिस अधिहाई और शे वचन को पढ़िएगा भजन सैता चौनतिस अधिहाई और शे वचन इस दीन जनने पुकारा तब यहुआ परमेशुर ने सुन लिया और उसके सब कस्टों से शुडा लिया यह पोहितरात्मा के द्वारा लिखा हुआ परमेशुर का पोहितर वचना है यह लिखा है दीन जनने पुकारा जो संकट में था जिसको लग रहा था कि मेरे प्राण निकले दीन जनने पुकारा जनके दवद यहाँ पर अपनी बात कर रहा है दीन जन ने पुकारा ता परमेशर यहवा ने सुन लिया और उसको उसके सब कस्टों से शुडा लिया सब कस्टों से जब उसकी जान निकलने वाली थी तो यूना ने भी ऐसा किया पुकारा परमेशर को मन से विश्वास करते हुए और परमेशर ने उसे शुडाया फिर भज संकट के दिन मुझे पुकार, मैं तुझे शुडाओंगा, और तु मेरी महमा करने पाएगा, परमेशर खुद कहते हैं, संकट के दिन मुझे पुकार, परमेशर कहते हैं, संकट के दिन मुझे पुकार, यह नहीं कहते हैं, संकट के दिन उसको पुकार, उसको पुकार, उसको पुकार उसको उसको संक्र के दिन परमेशर कहते है मुझे पुकार मैं तुझे शड़ाओंगा पुकार प्रात्ना कर संक्र के दिन पुकार मैं तुझे शड़ाओंगा और फिर तुम मेरे मैमा करेगा तो योना ने क्या किया दूसरा काम परमेशर को पुकारा जाने के अपने संकट की गंबीरता को समझा पहली बात मन में विश्वास किया दूसरी बात परमिश्र से प्राथना की तीसरी बात अपने संकट की गंबीरता को समझा यह बहुत जरूरी जब आपके उपर जो संकट है इसके गंबीरता को समझेंगे फिर ही आपके हिर्दे से ऐसी पुकार परमिश्र के लिए निकलेगी जब तक आप संकट की गंबीरता को नहीं समझेंगे तो वो हिर्दे के में वो भावना नहीं उम्डेंगे योना ने गंबीरता को समझा आप बहुत ध्यान से बात को समझे मैं जल से यहां तक घिरा हुआ था कि मेरे प्राण निकले जाते थे गैरा सागर मेरे चारों और था और मेरे सिर में सुवार लिप्टा हुआ था मैं पहाडों की जड़ तक पहुँच गया था मैं सदा के लिए भूमी में बंध हो गया था तो भी हे पर मेशिज हुआ तूने मेरे प्राणों को गड़े में से उठाया है जब मैं मूर्शा खाने लगा तब मैंने यहुआ को समरन किया और मेरी प्राथना तेरे पासवर न तेरे पोहितर मंदर में पहुँच गी क्या है मामले की गंबीर तक समझा वो कहता है मैं इतना पानी में गहरा डूब गया था नीचे तक पानी में पहुच गया था मेरे चारों और पानी पानी मैं तो जड़ तक पहुच गया था और कहता है मैं मूर्शा खाने वाला था और फिर मेरे प्राण निकलनी वाले थी बड़ी बात वो कहता है मैं जल में यहां तक गिरा हुआ था कि मेरे प्राण निकले जाते थे मैं जल में ऐसा गिरा हुआ था कि मेरे प्राण निकल लिए जलनी कि उसने इस गंबीरता को समझा कि मैं किसी भी समय मर सकता हूं किसी भी समय मेरी जान निकल सकती है किसी भी समय मेरे प्राण निकल सकते हैं किसी समय मैं मर सकता हूं उसनी गंबीरता को समझा आप पर जो संकट है आप इसकी गंबीरता को समझे आप ये ना सोचें कि ये तो समस्या उसके लिए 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 और ऐसी ऐसी कोई बात नहीं परवा नहीं है कुछ नहीं मामले की इस संकट की गंबीरता को समझे इस संकट में प्रान भी निकर सकते हैं जैसे आज इन दिनों में महमारी आई हुई है तो महमारी में टीवी पे बता रहे थे एक लाख से भी उपर लोग मार रख रहे हैं तो वह वहारस, वह महामारी, वह संकर किसे किसी के उपर भी आ सकता है परमेशर के लोगों, मैं आपको ये बाद बताओं आपको मालू है, बिरिटेन के जो परदानमत्री हैं बहुत अच्छे हैं उनके उपर भी ये क्या हो गया था महामारी ने उसको भी घेर लिया था और अब वो ठीक है उस्पिटल से उन्हें शुटी देगी दी गए परमिश्र के लोगों आप इस गंबीरता को समझे जो आप खबरें देख रहे हैं टीवी पे जब पढ़ रहे हैं कैसे लच है हॉस्पिटलों में बार के देशों में भारत के बार क्या हाल है लोगों का प्रभू के लोगों आप ये जो भी आपके उपर संक्ट है जरूरी नहीं इस समय की बात कर रहा हूँ बाद में भी कोई भी संक्ट है उसकी गंबीर तक संग्जें कि हाँ ये मेरे उपर केश चल रहा है इसमें अगर मुझे सजा होगी तो मैं 20 साल की मुझे सजा हो सकती है मुझे 15 साल की सजा हो सकती है मुझे उमर कैद हो सकती है और ये जो संक्ट चल रहा है इस संक्ट में मेरे प्रान भी जा सकते हैं ये जो संक्ट चल रहा है इस से मेरा परिवार भी उजड़ सकता है ये जो संक्ट चल रहा है अगर ये हो गया तो मेरे सब कुछ बरबाद हो सकता है मामले गंबीरता को समझे जब आप समझेंगे कि ऐसा हो सकता है तब आपके हिर्द्य से फिर घर्अई से प्रात निकलेगी परमीशर नहीं नहीं मुझे बचा तो इसने क्या किया मामले की गंबीरता को समझा कि मेरे उपर इतनी बड़ी समस्या है मेरे इतनी बड़ी हानी हो सकती है, मेरे प्रान में निकल सकते हैं ठीक है और फिर चोथी और अंतिम बाद योना ने क्या किया दो अधिहाई और नौवचन योना दो अधिहाई और नौवचन मैं उंचे शबसे धनेवाद करके तुझे बलीदान चड़ाऊंगा जो मनत मैंने मानी उसको पूरी करूंगा उधार्ज हुआ ही से होता है क्या कर रहा है मनत मान रहा है योना ने क्या किया दीन होकार मनत मानी योना ने दीन होकार मनत मानी पहली बात मन में विश्वास किया परमेशर यहुआ से प्रात्ना की अपने संक्ट की गंबीर तक समझा और फिर दीन होकर मनत मानी पश्चेतापी मन के साथ मनत मानी दीन होकर मनत मानी और परमेशर उसे कहता है परबुची, परमेशर ची मैं मननत जो मैंने मानी उसको मैं पूरी करूँगा और फिर दस सोचन में लिखा है तब यहवा ने मच्च को आग गया दी और उसने योना को सथलपा उगल दिया तब परमेशन का इसे बार नकाल दे और वह बार निकला बिल्कुल साबत कोई भी हानी ने कोई भी हानी ने कोई भी हानी ने कोई भी हानी ने हालेलुया मननत मानने मननत मानने आप भी मननत मानने बजन सहता चोपन अधिहाई छे और साथ वचन बजन सहता चोपन अधिहाई शे और साथ वचन मैं तुझे सुष्षा बली चड़ाऊंगा ही जो हुआ मैं तेरे नाम का धन्यवाद करूँगा क्योंकि ये उत्म है क्योंकि तुने मुझे सब दुखों से चुड़ाया है और मैं अपने शत्रों पार दिश्टी करके संतुष्ट हुआ हूँ यहां क्या कह रहा है मैं बली दान चड़ाऊंगा अपनी च्छा से सब च्छा से बली दान चड़ाऊंगा परमेशर क्योंकि तुने मेरे मुझे संकट से शुड़ाया है बजन सहता 66 अध्याई 66 63 अध्याई 13 और 14 बचन मैं होंबली लेकर तेरे भवन में आऊंगा मैं उन मनतों को तेरे लिए पूरी करूँगा उन मनतों को तेरे लिए पूरी करूँगा जो मैंने मुझे खुल कर मानी और संकट के समय कही थी जानिके संकट के समय लोग जो थे वो मनत मानते ही थे प्राना निया में हम लोग बहुत बार देखते हैं इसे बातों को बैबल परमिश्रक वचन में संकट के समय जो मैंने मनत मानी थी मुझ खुल कर मानी थी वो सारी मनतों को मैं पूरी करूँगा तो यहां पार भी उसे बात को लिखा हुआ है भजन सहता 76 शेतर अध्याए 76 बजन सहता 76 शेतर अध्याए 70 और 6 और उसका 11 वच्जा अपने परमिश्रक वचन में परमिश्रक की मनत मानों और पूरी भी करो वे जो भैक जोग्या है उसके आस पास के सब उसके लिए भेंट ले आएं मनत मानों और पूरी भी करो तो उसनी क्या किया है मनत मानने परमिश्र मुझे बचा मैं ऐसा करूँगा आप भी संकर से बार निकलने के लिए क्या करें मनत मान सकते हैं परमिश्र से मनत मानने मनत जानिके आप सवाशी बलिदान चड़ाने के लिए से कहें परमेश्य ची मैं ये बलदान चिड़ाऊंगा और आप परमेश्य से प्रामस कर सकते हैं वादा कर सकते हैं अब मैं आयत्वार की राधना में जाया करूंगा Пhelle तुम्हें आतवार को सोता रहता था, पहले तो मैं अपने रिस्तेदारी में भागता था, पहले तो टीवी देखता रहता था आतवार को, अब मैं आतवार की राधना में जाओंगा, कोई भी कई शुकरवार को करते हैं, और दुबाई में हमारे एक भैन है, और वो कह रही थी कि हम हमारी से मुझे बचा कर रखना मैं एतवार को राद नम्याऊंगा अब मैं उपवास रखा करूंगा अब मैं परमिश्य को अच्छे से बले दान चलाऊंगा अब मैं अपने दश्माश दिया करूंगा अब मैं आगया कारता करूंगा अब मैं बचन पढ़ूंगा अब मैं प हानी नहीं होगी थोड़ी सी भी हानी नहीं होगी हालेलिया परमिश्च के लोगों अगर आप संकटों बंद हैं तो ये चार कदम उठाएगा प्रभू आपको आशिश दें परमिश्म से आपके साथ रहें प्रबर कर दें